मैं आपको ACF 2017 में इंग्लिश में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उसका आंसर सहित कंप्लीट एनालिसिस देने वाला हूं। मैं हूं Ashish Dewangan और आप सभी का मेरे YouTube channel DC study hub में स्वागत है। अब देखते हैं पहला क्वेश्चन। आपको बोर्ड में क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, उसको ध्यान से देखिए। क्वेश्चन है, choose the correct sequence of words to fill in the blanks. Question है, the police fail to blank any information about the manufacturers of blank drugs. अब ये ऑप्शन जो दिख रहा है उसमें से आपको आंसर लेना है। तो पहला ऑप्शन देखिए, इलिसिट और एलिसिट। पहला जो इलिसिट लिखा हुआ है मतलब क्या, I double L I C I T, इसका मतलब होता है गैर कानूनी, ठीक है। और दूसरा वर्ड जो दिखाई दे रहा है क्या, E L I C I T, elicit मतलब होता है प्राप्त करना, निकालना, प्राप्त करना या फिर निकालना। अब सेंटेंस का हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसलेट करते हैं और कौन सा वर्ड कैसे फिट होता है देखते हैं। तो क्या हुआ, द पुलिस, पुलिस क्या हो गई, फेल हो गई to blank any information about the manufacturers. Manufacturers के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन निकालने के लिए क्या हो गई, फेल हो गई। तो पहला वाला ब्लैंक में क्या आ रहा है, निकालना। तो निकालना कौन सा, E L I C I T, ये हो जाएगा E L I C I T, ठीक है। और उसके बाद ऑफ ब्लैंक ड्रग्स मतलब गैर कानूनी दवाइयों के इंफॉर्मेशन निकालने के लिए पुलिस क्या हो गई, फेल हो गई। तो सेकंड वाले एग्जाम्पल, सेकंड वाले ब्लैंक में क्या आएगा, एलिसिट। मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा, ई वाला पहले फिर आई वाला बाद में। तो आपका आंसर क्या दिख रहा है, बी। तो ये हो गया आपका पहला का आंसर बी। क्लियर हुआ। सेकंड देखते हैं, correct the spelling mistake in the following sentence. Underline दिख रहा है, क्या दिख रहा है उसमें, H E P O C R E S Y, ठीक है। अब इसको क्या करना है आपको, इसको सुधारना है कि कहां गलती है। तो याद रखिएगा हाइपोक्रेसी, हाइपोक्रेसी तो hypocrisy, hypo C R I S Y रहता है हाइपोक्रेसी, इसका मतलब होता है मिथ्या चरित्र, ठीक है। झूठ मूठ का जो अपना चरित्र बनाता है या बोलता है उसको बोलते हैं क्या, हाइपोक्रेसी, ठीक। तो आपका ऑप्शन कहां दिखाई दे रहा है, ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है डी। क्लियर हुआ। तीसरा क्वेश्चन देखिए क्या दिखाई दे रहा है आपको, give antonym of prodigious. Prodigious मतलब होता है आश्चर्यजनक, आश्चर्यजनक या मैं बोलूं असाधारण, ठीक है। अब एंटोनिम्स मतलब विपरीत देखना है, उल्टा देखना है, असाधारण का उल्टा देखना है। तो देखिए पहला नंबर क्या है, रिच। रिच मतलब धनवान। अनयूजुअल, अनयूजुअल यूजुअल मतलब होता है असाधारण, ये तो इसका SYNONYMS हो गया। तीसरा नंबर दिख रहा है सी नंबर आपका एबनॉर्मल, इसका मतलब भी क्या होता है, असाधारण। अगला देखिए डी एक्सेप्शनल, एक्सेप्ट सॉरी अनएक्सेप्शनल, एक्सेप्शनल मतलब होता है क्या? असाधारण। अन जुड़ गया तो उल्टा हो गया, तो क्या हो गया? साधारण। अनएक्सेप्शनल मतलब हो गया साधारण, और इसका उल्टा हुआ तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? आपका आंसर डी हो जाएगा, क्या? अनएक्सेप्शनल। ठीक है, चौथा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोलता है, determine the part of speech of the word till. Till के बारे में आपको बतलाना है कि टिल कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है। ठीक है, टोटल आठ प्रकार के पार्ट ऑफ स्पीच होते हैं, noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction, interjection. ये आठ पार्ट ऑफ स्पीच होते हैं। इसी में से आपको पहचानना है कि टिल क्या है। तो पहली बात तो ये टिल, टिल जो है नाउन का भी कार्य करता है। टिल क्या नाउन का कार्य करता है, गोलक या दराज। ठीक है, टिल जो है वर्ब का कार्य करता है, टिल वर्ब का भी कार्य करता है। टिल का मतलब होता है जोतना, हल चलाना। ठीक है, टिल जो है प्रीपोजिशन का काम भी करता है, टिल जो है प्री, प्रीपोजिशन का भी काम करता है, और टिल जो है कंजंक्शन का भी काम करता है। ठीक है, अब आपको क्वेश्चन आगे देखना है क्या बोलता है। क्वेश्चन है I will stay here till it begins to get cold. ठीक है, ऑप्शन देखिए, एडजेक्टिव नहीं है, एडवर्ब नहीं है, सी नंबर है कंजंक्शन और डी नंबर है प्रीपोजिशन। तो मैं तो बोला कि वो कंजंक्शन का भी काम करता है और प्रीपोजिशन का काम करता है। तो दोनों में अब हम आंसर किसको टिक करेंगे कि प्रीपोजिशन है वो कि कंजंक्शन है, दोनों हो सकता है। अब ध्यान दीजिए, टिल कंजंक्शन ऑफ टाइम होता है। यदि वो दो सेंटेंस को जोड़ने का काम करे टाइम के साथ, दो सेंटेंस को जोड़ रहा है तो कंजंक्शन जोड़ने का काम करता है, तो ये क्या हो जाएगा आपका सेंटेंस जुड़ा तो वो कंजंक्शन बन जाएगा। और सामान्य रूप से टाइम का बोध करे, जैसे कि ये हो जाएगा he did not come till today. यहां देखिए, अच्छा असल में क्या है, टिल जो है निगेटिव वाले सेंटेंस में तक का अर्थ व्यक्त करने के लिए यूज होता है। वह नहीं आया है आज तक, वह आज तक नहीं आया है। तो यहां दो सेंटेंस को जोड़ने का काम नहीं कर रहा है, यहां सिर्फ इस टुडे आज तक को बोध करने का काम कराया जा रहा है। तो ये टिल क्या होगा, प्रीपोजिशन। लेकिन यही दो सेंटेंस जब जुड़ेगा तो वो टिल क्या बन जाएगा, कंजंक्शन बन जाएगा। अब ध्यान दीजिए, क्या दो सेंटेंस जुड़ रहे हैं, तो I will stay here till it begins to get cold. तो दो सेंटेंस जुड़ा, मैं यहां ठहरूंगा कब तक, जब तक कि ठंडी प्रारंभ ना हो जाए। तो यहां तक दो सेंटेंस को जुड़ा, अतः वो क्या हुआ, कंजंक्शन बना। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी कंजंक्शन। क्लियर हुआ? अब देखिए पांचवा क्वेश्चन, क्वेश्चन है if I had a map I would lend it to you. The if clause in this sentence indicates meaning in blank tense. मतलब ये जो सेंटेंस दिया गया है ऊपर में, ये कौन सा टेंस है ये आपको पहचानना है। तो एक रूल याद रखिएगा, एक होता है अनफुलफिल्ड कंडीशन, अपूर्ण शर्त। अपूर्ण शर्त ये ऐसी बात बोलना है वर्तमान में, एक ऐसी बात वर्तमान में बोलना है जिसका ठीक विपरीत कार्य भूतकाल में, पास्ट में हो चुका है। इस समा, इसका सामान्य स्ट्रक्चर क्या होता है, इसका सामान्य स्ट्रक्चर होता है if plus past perfect. If के साथ में कौन सा पास्ट परफेक्ट का स्ट्रक्चर दिखाई देता है, बट ये पास्ट का सेंटेंस नहीं है, हम पास्ट के चीजों को अभी वर्तमान में कहते हैं। तो if plus past perfect plus subject plus would plus have plus verb का थर्ड फॉर्म का स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, तो इसको देखकर आप नहीं बोलेंगे कि वो पास्ट है। ये कैसी बात बोल रहा हूं मैं, यह एक ऐसी बात है जो पास्ट की बातों को वर्तमान में कहा जाता है। मतलब ये सेंटेंस कैसा होता है, वर्तमान का सेंटेंस होता है। एक सेंटेंस देखिए, जैसे देखते हैं, if your father, if your father had seen you. ठीक है, ये देखिए कैसा दिख रहा है, पास्ट में दिख रहा है, he would have scolded you. मतलब यदि तुम्हारे पिताजी तुम्हें वहां देखे होते, तुम्हें देखे होते तो वह डांटे होते। अब देखो प्रेजेंट में रहते हुए हम पास्ट के चीजों को बोल रहे हैं, मतलब ये सेंटेंस कैसा सेंटेंस है, प्रेजेंट का सेंटेंस है। इसीलिए यह सेंटेंस कैसा सेंटेंस हो जाएगा, इफ क्लॉज वाला आई है क्या तो पास्ट नहीं जाएगा, वो कौन सा घटना है, प्रेजेंट की घटना, प्रेजेंट में बोल रहे हैं, इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, प्रेजेंट टेंस। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए। होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा। छठवां नंबर का क्वेश्चन देखिए, स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा। देखिए, determine meaning of the idiom lock stock and barrel in the following sentence. यदि आपको इतना ही मालूम है कि लॉक स्टॉक एंड बैरल का मतलब सब कुछ, क्या होता है इसका, ये एक इडियम है जिसका मीनिंग होता है सब कुछ, इंग्लिश में बोलेंगे तो एवरीथिंग।
इतना ही पता है तो आप ऑप्शन से चूज कर सकते हैं। ऑप्शन देखिए, सब कुछ एवरीथिंग कहाँ यूज किया गया है। तो पहला ऑप्शन में दिख रहा है कि all the official record of the organisation नहीं दिया है। बी में देखिए मिल गया आपको everything belonging to the organisation, tick करिए, आगे बढ़ जाइए, यही आपका क्या है, आंसर है। क्लियर हुआ? ये हमारे इंग्लिश ग्रामर का बुक है, इसमें आपको हर एक चीज मिल जाएगा, complete grammar with exercise, idiom phrases followed by preposition, antonyms, synonyms, voice, narration, हर एक चीज आपको इसमें मिल जाएगा। बहुत ही सस्ते की बुक है, मार्केट में मात्र आपको ये जो है 130-40 के आसपास मिल रहा होगा। ठीक है, सातवां नंबर देखिए, skimming method is useful in comprehension while. ठीक है, अब देखिए कंप्रहेंशन मतलब होता है एक पैसेज जिसको पढ़ना रहता है और उसके नीचे चार पांच क्वेश्चन दिया रहता है जिसका आंसर आपको देना रहता है। अब बोलता है कंप्रहेंशन में वो मेथड यूज होता है, कौन सा मेथड? स्किमिंग मेथड। तो स्किमिंग मेथड का मतलब क्या होता है कि कोई भी पैसेज को थोरोली, मतलब आपको क्विकली पढ़ना है। क्या करना है? क्विकली पढ़ना है बोल रहा हूं। तो स्किमिंग मेथड मतलब क्विकली पढ़ना, पढ़ना मतलब रीड करना। तो ये कौन सा मेथड है? रीडिंग का मेथड है। कैसा? Quickly reading. अब ऑप्शन, ऑप्शन देखिए आपका पहला, पहला ही ऑप्शन है क्या है? रीडिंग। यही आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए आठवां नंबर क्वेश्चन क्या बोलता है, change the following into active voice. मतलब ये जो सेंटेंस दिया हुआ है नीचे में देखिए, the mason is provided with bricks and mortar by labourers. ये पैसिव वॉइस में है, इसको एक्टिव में चेंज करना है। टेंस कौन सा है? तो देखिए हेल्पिंग वर्ब देखिए इज है, इज है मतलब ये प्रेजेंट एंड डेफिनेट का टेंस है। ठीक हो गया। आपको लग रहा होगा कि तो जो है कंटिन्यूअस का होता है, तो इज के साथ आईएनजी फॉर्म लगे तो कंटिन्यूअस है, नहीं है तो वो प्रेजेंट एंड डेफिनेट का पैसिव वॉइस है। मतलब इसको आपको एक्टिव में चेंज करना है। तो प्रेजेंट एंड डेफिनेट का एक्टिव स्ट्रक्चर क्या होता है? तो होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म एस या ES plus object plus other है तो कोई और अदर चीज, इसी फॉर्मेट में चेंज करेंगे। तो एक्टिव से पैसिव या पैसिव से एक्टिव। तो पैसिव से एक्टिव चेंज करने के लिए क्या करते हैं, बाई के बाद जो ऑब्जेक्ट रहता है वो उठ के सब्जेक्ट की जगह जाता है, तो ये क्या हो जाएगा, लेबरर्स। ठीक है, वर्ब चाहिए वो भी फर्स्ट फॉर्म, तो ये है आपका वर्ब, लेकिन ये तो थर्ड फॉर्म है, फर्स्ट फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा प्रोवाइड। एस या ई एस नहीं लगाएंगे क्योंकि ये क्या है, प्लूरल है। ठीक है, प्रोवाइड ऑब्जेक्ट चाहिए, तो ये जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट की जगह जाता है, तो क्या हो जाएगा, द मैसन।
ठीक, ये तो कंप्लीट हो गया। अब बचा क्या, विथ ब्रिक्स एंड मोर्टार, तो ये हो जाएगा आपका विथ ब्रिक्स एंड मोर्टार, ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। मिला ये ऐसा कौन सा आंसर है, ये दिख रहा है आपका आंसर सी। क्लियर हुआ। नौवां नंबर देखिए, transform the following sentence into passive. Question है paint cover the covered the lock. अब देखिए ये टेंस कौन सा है, तो ये देखिए वर्ब का सेकंड फॉर्म दिख रहा है विदाउट हेल्पिंग वर्ब। वर्ब का second form without helping verb दिखाई दे मतलब वो पास्ट का इंडेफिनिट है। ठीक है, पास्ट का इंडेफिनिट के पैसिव फॉर्म में हेल्पिंग वर्ब वॉज या वर लगता है। अब देखिए ये ऑब्जेक्ट सामने आ जाएगा सब्जेक्ट की तरफ, तो क्या हो जाएगा, द लॉक. मैं बोला हेल्पिंग वर्ब वॉज या वर आएगा, तो ये चूं-, चूंकि सिंगुलर है इसलिए क्या आया, वॉज आया। वर्ब का थर्ड फॉर्म चाहिए उसके बाद, तो कवर का वर्ब का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, कवर्ड। कवर्ड। बाय या अन्य प्रीपोजिशन लगाया जाता है, तो बाय या अन्य प्रीपोजिशन लगाएगा, लास्ट में क्या दिखाई देता है, ये सब्जेक्ट जो है ऑब्जेक्ट की जगह आ गया। अब यहाँ ब्लैंक जो मैं छोड़ के रखा हूं, मैं बोला बाय या अन्य प्रीपोजिशन लगता है, 90% केस में बाय लगता है, तो अब यहाँ बाय नहीं लगाना है, उसके पहले का वर्ब देखना है कवर। कवर के साथ क्या लगता है, तो देखिए कवर के साथ यहाँ क्या लगेगा, विथ लगेगा, तो ये बन जाएगा the lock was covered with paint. Same इसी प्रकार का क्वेश्चन ACF 2016 में भी पूछा गया था। अब एक चीज ये है, अपन तो विथ लगा रहे हैं, विथ 100% सही है, बट आयोग इसका आंसर विथ के बदले में इनको लिया गया है। ठीक है, बट मेरे हिसाब से यहां विथ का ही यूज किया जाएगा। उसके पहले वाले मतलब 2016 वाले ACF में भी एक क्वेश्चन दिया गया था जिसमें भी आंसर, आ, जिसमें आंसर विथ होना चाहिए वहां इन लिया गया था। तो कभी-कभी आयोग ऐसा करता है, बाद में उसको करेक्ट करके भले ही दे देता है, बट इसका आंसर मेरे हिसाब से कवर्ड विथ पेंट होना चाहिए। ठीक है, तो आंसर आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। देखिए 10वां नंबर क्वेश्चन है, give the synonyms of haggard. Haggard मतलब होता है थका मांदा, थका मांदा। अब आपका ऑप्शन देखिए क्या क्या दिखाई दे रहा है। पहला है आपका चीट, चीट मतलब क्या, धोखा देना, SYNONYMS मतलब समानार्थी, एक जैसा। दूसरा है आपका इमेसिएटेड, इमेसिएटेड मतलब होता है शक्तिहीन। आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी, शक्तिहीन मतलब थका मांदा, जिसमें, अ, शक्ति ना हो उसको क्या बोलेंगे, थका मांदा। अतः आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी। ठीक है, ग्यारह नंबर देखिए, rearrange the following into a meaningful sentence. मतलब इसमें ऐसे सात वर्ड्स दिए हैं जिसको आपको जमाना है और एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। अब देखिए सेंटेंस का सामान्य स्ट्रक्चर देखें तो हम जानते हैं sentence subject plus helping verb है तो रहेगा, नहीं तो उसके बाद main verb plus object plus complement या अदर वर्ड की श्रेणी में आगे रख देते हैं। ठीक, तो पहले हम सेंटेंस में सब्जेक्ट पहचानेंगे। हेल्पिंग वर्ब है क्या? इस सेंटेंस में पूरा हेल्पिंग वर्ब नहीं है, इसको छोड़ दो, मेन वर्ब। अब देखिए यहां वर्ब की मैं बात करूं तो यह है हमारा वर्ब, लीड हमारा क्या हो गया, वर्ब। चूंकि ये प्रेजेंट का इंडेफिनिट फॉर्म है तो एस या ई एस जरूरत पड़े तो, सब्जेक्ट सिंगुलर है तो एस लगेगा, एस या ई एस, नहीं तो नहीं लगता है, नहीं लगा है, मतलब जो सब्जेक्ट आएगा वो प्लूरल फॉर्म में आएगा। तो आप देखिए इस पूरे में ऐसा कौन सा वर्ड है जो सब्जेक्ट बनेगा और वो प्लूरल वर्ब, प्लूरल नाउन होना चाहिए। तो देखिए क्या दिखाई दे रहा है, यही दिखाई दे रहा है। तो ये बन गया आपका क्या, सब्जेक्ट्स, ठीक है, पाथ्स। अब उसके बाद वर्ब तो ये आएगा, बट देखिए हम इसको जमाते हैं, चलिए हम इसको जमाते हैं कि पाथ ये जम गया लीड, ठीक। अब यहां और जो वर्ड है बाकी देखिए, एक है ग्लोरी बचा, the grave to but of, of तो लास्ट नहीं हो सकता, ऑफ के बाद कोई ना कोई चीज चाहिए। तो देखिए उसके बाद एक, एक चीज और है, एक चीज और है, ये क्या, टू, टू के साथ में ये फिट बैठ रहा है, टू द ग्रेव बन रहा है, टू द ग्रेव। अब ये कैसे बना, तो ये बना पाथ के साथ में क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा पाथ्स ऑफ ग्लोरी। तो ये क्या बना, path of glory, paths of glory. ये जो पाथ्स ऑफ ग्लोरी है वो लीड करता है, क्या चीज को लीड करता है, लीड। इसके बाद आ रहा है but to the grave, but to the grave. तो आप जमा लीजिए अब, तो पाथ, पाथ क्या आया वन नंबर पे, उसके बाद ऑफ आया सेवन नंबर पे, ग्लोरी आया टू नंबर पे, लीड आया थ्री नंबर पे, बट आया छह नंबर पे, टू आया पांच नंबर पे और द ग्रेव आया चार नंबर पे। तो आपका आंसर क्या मिल जाएगा, one seven two three six five four. तो सही सेंटेंस बैठा आपका क्या, बी। तो ये आपका आंसर क्या हो गया, बी। क्लियर हुआ?
बारहवां नंबर का क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है arrange the following entries of an official letter in proper sequence. मतलब इसमें आपका आठ अलग अलग वर्ड दिया गया है, उसको एक ऑफिशियल लेटर के रूप में जमाना है। ठीक है, आप देखिए बगल में ये आपको दिखाई दे रहा होगा एक ऑफिशियल लेटर, इसमें कौन से पार्ट को क्या कहते हैं मैं बतला रहा हूं, उसके हिसाब से आप पूरा जमा लेना। देखिए सबसे ऊपर में एक हेडिंग दिखाई दे रहा होगा, ठीक, बगल में आपका डेट दिखाई दे रहा होगा उसके जस्ट नीचे, ठीक है, उसके नीचे address to the head master, to the principal, to the ACCR Bilaspur, जो भी लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, इनसाइड एड्रेस लिखे। अब क्या करते हैं, सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन मतलब क्या होता है, नीचे अपन बोलते हैं रिस्पेक्टेड सर, ऐसा करके जो लिखते हैं, आदरणीय, आदरणीय सूचक जो शब्द यूज करते हैं वो सैल्यूटेशन कहलाता है। ठीक है, सैल्यूटेशन के बाद हम पूरा एप्लीकेशन लिखते हैं या ऑफिशियल लेटर जो लिखते हैं, जो मैटर होता है वो कहलाता है मेन बॉडी, जो मैसेज के रूप में होता है। ठीक है, उसके बाद लास्ट में होता है कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज। कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज मतलब लास्ट में जो अपन लिखते हैं कि काइंडली ऐसा ऐसा करके, तो वो होता है कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज। ठीक है, उसके बाद रेफरेंस इनिशियल करते हैं, इनिशियल मतलब अपन सब समझिए उसको सिग्नेचर। ठीक है, और उसके साथ में मतलब इस लेटर के साथ में कोई चीज हम जब अटैच करते हैं तो वो कहलाता है क्या, इनक्लोजर। ठीक, तो लेटर का सीक्वेंस क्या हुआ, पहले हेडिंग आया, फिर डेट आया, इनसाइड एड्रेस आया, सैल्यूटेशन आया, फिर मैसेज लिखते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करते हैं, इनिशियल करते हैं, उसके बाद लास्ट में क्या आता है, इनक्लोजर आता है। ठीक है, इसी सीक्वेंस में आपका आंसर बन जाएगा क्या, ए। क्लियर हुआ? क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, translate into Hindi, the child was weeping as his toy car has broken down. ठीक है, इसको हिंदी में ट्रांसलेट करना है, तो आप सामने का तो ट्रांसलेट कर लिए होंगे। द चाइल्ड वाज वीपिंग, बच्चा रो रहा था, एज क्योंकि, हिज टॉय कार उसका खिलौना कार, हैड ब्रोकन डाउन। तो एक वर्ड होता है ब्रेक डाउन। ब्रेक डाउन एक फ्रेज है जिसका हिंदी मीनिंग होता है खराब हो जाना। क्या होता है, खराब हो जाना। ठीक है, फ्रेज में क्या होता है, एक वर्ब होता है जो सामान्य मीनिंग निकालता है, उसमें कोई प्रीपोजिशन जुड़ता है तो उसके डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग बनते जाते हैं। जैसे मैं बात करूं लुक का, लुक मतलब क्या जानते हैं आप, देखना। मैं बोल दूं लुक एट, घूरना। लुक आफ्टर जुड़ गया, देखभाल करना। लुक इनटू जुड़ गया, जांच पड़ताल करना।
समझ रहे हैं ना, ये कहलाता है क्या आपका फ्रेज। तो ब्रेक डाउन का मतलब क्या हो गया, खराब हो जाना। तो क्या हो गया पूरा ट्रांसलेट इसका, बच्चा रो रहा था क्योंकि उसकी खिलौना कार खराब हो गई थी। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा डी, बच्चा रो रहा था क्योंकि उसकी खिलौना कार खराब हो गई थी। ठीक है, चौदह नंबर देखिए, full form of ETC. ETC मतलब होता है एटसेट्रा। ईटीसी मतलब क्या होता है, एटसेट्रा बोलते हैं, एट अलग सेट्रा अलग, इसका मतलब होता है आदि आदि इत्यादि। ठीक है, देखिए पंद्रह नंबर देखिए, supply the proper verb from the from in the following sentences. I blank my briefcase and blank out of the hostel yesterday. Option में दिया हुआ है पिकअप और एक कॉमा करके दिया हुआ है रन। अब ध्यान दीजिए, लास्ट वर्ड क्या दिखाई दे रहा है आपको सेंटेंस का, यस्टरडे। यस्टरडे मतलब होता है बीता हुआ कल, ये पास्ट को, भूतकाल को इंडिकेट करता है। ठीक, अब आपको सिर्फ ये ट्रिक दिमाग लगाना है कि कौन से ऑप्शन में पास्ट का इंडिकेशन है, जो पास्ट का इंडिकेशन है वही आपका आंसर हो जाएगा। हम ऑप्शन एलिमिनेट करते हैं। पहला ऑप्शन देखिए, विल लगा हुआ है, नहीं हो सकता। दूसरा में देखिए आई वुड पिक, चलिए पास्ट के रूप में थोड़ा इंडिकेट हो रहा है, मान सकते हैं, बट देखिए यस्टरडे के पहले जो आपका वर्ब लगेगा run, R U N, run का पास्ट फॉर्म क्या होता है, आर ए एन। लेकिन आप देखिए सेकंड नंबर में आर यू एन लगा हुआ है, इसलिए वो आपका आंसर नहीं है। अब देखिए तीसरा नंबर, सी नंबर में देखिए ध्यान से, तो सी नंबर में आपको क्या दिख रहा है, आई पिक्ड, पिक का सेकंड फॉर्म पिक्ड हुआ, और आगे चलकर देखिए and ran out of the hotel yesterday, R N दिख रहा है, मतलब आपका आंसर क्या हो जाएगा, सी को टिक करिए, आगे बढ़िए। ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, उतना ही लगाइए जितना कि एग्जाम के लिए आंसर निकल जाए, बात खत्म। सोलहवां नंबर क्वेश्चन देखिए, what does put off mean in the following sentence. Put off ये भी एक आपका फ्रेजल वर्ब है। फ्रेजल वर्ब मैं बता चुका हूं, वर्ब के साथ में ऐसा प्रीपोजिशन लगता है जो उसके मीनिंग को ही चेंज कर देता है। देखिए पुट, पुट सामान्य रूप से देखें तो पुट मतलब क्या होता है, रखना, लेकिन मैं पुट ऑफ बोल दिया एक साथ, तो पुट ऑफ का मतलब होता है स्थगित करना। स्थगित करना इंग्लिश में पोस्टपोन करना।
क्या करना? पोस्टपोन करना, स्थगित करना। अब आपको ऑप्शन देखना है कौन से ऑप्शन में ये वर्ड यूज किया गया है, वही आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए ध्यान से, option A switch off the light, B में है स्टॉप कुकिंग, सी में है टेल टू पोस्टपोन, ये आ गया, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर, सी आपका आंसर हो गया। ठीक है, होपफुली मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.